नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV में। मैं हूं अमृता राय। सबसे पहले दिन भर की बड़ी खबरों पर एक निगाह। जी ट्वेंटी के आखिरी दिन आतंकवाद, जलवायु परिवर्तन, व्यापार के मुद्दे पर चर्चा। भारत ने सब्सिडी कटौती से किया इनकार। विदेशों से आने वाले निजी धन पर टैक्स कम करने की मांग। पेरिस हमले के मास्टरमाइंड की हुई पहचान। 170 जगहों पर छापेमारी के बाद 23 लोग गिरफ्तार। सीरिया में आईएस ठिकानों पर फ्रांसीसी हवाई हमले तेज। नेपाल ने भारत पर फिर लगाया नाकेबंदी का आरोप। प्रधानमंत्री ओली ने कहा, भूकंप से भी बड़ा है मौजूदा संकट। भारत ने आंतरिक हालात को बताया जिम्मेदार। पुरस्कार वापसी समस्या का समाधान नहीं, राष्ट्रीय प्रेस दिवस पर राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का बयान, कहा घटनाओं पर बहस जरूरी। और तमिलनाडु में बारिश से अब तक पंचानबे से ज्यादा लोगों की मौत। राहत और बचाव कार्य में जुटी एनडीआरएफ की 11 टीमें, कल बंद रहेंगे स्कूल और कॉलेज। और आइए देखते हैं आज की पहली खबर। नेपाल ने एक बार फिर भारत पर अघोषित नाकेबंदी का आरोप लगाया है। प्रधानमंत्री केपीएस ओली ने राष्ट्र के नाम पहले संबोधन में कहा कि जरूरी सामानों की किल्लत दूर करने के लिए भारत से सामानों की आवाजाही जरूरी है। ओली ने पंचशील के सिद्धांतों का हवाला भी दिया। वहीं भारत का यह कहना है कि नेपाल के आंतरिक हालात इस संकट के लिए जिम्मेदार हैं।
अघोषित नाकाबन्दी तत्काल अन्त्य गरी अत्यावश्यक वस्तुहरूको आपूर्ति सुचारू गर्न र नेपाल राष्ट्र सरकार र समग्र नेपाली जनताका तर्फबाट जोरदार आग्रह गर्दछु।
नेपाल के नए प्रधानमंत्री खड़ग प्रसाद ओली ने राष्ट्र के नाम पहले संबोधन में देश के मौजूदा संकट को भूकंप से ज्यादा बड़ा संकट करार दिया। उन्होंने कहा कि संविधान का मसौदा तैयार करना आंतरिक मामला है और वो इस मामले से खुद निपटना जानते हैं। ओली ने कहा कि नेपाल पड़ोसी देशों के साथ बराबरी का संबंध चाहता है और इस मामले में सभी देशों को संयुक्त राष्ट्र और पंचशील के सिद्धांतों का पालन करना चाहिए। प्रधानमंत्री ने भारत से ईंधन, दवाओं और खाद्य पदार्थों की आपूर्ति जल्द से जल्द बहाल करने की मांग की है।
लाखौं पीडितहरू जाडो मौसम र त्यसबाट उत्पन्न हुन सक्ने कठिनाईबाट त्रस्त छन्। नवजात शिशु शिशु सुत्केरी आमा र वृद्ध वृद्ध वृद्धाहरूको जीवनमा आउन सक्ने जोखिमका बारेमा सरकार संवेदनशील छ।
हालांकि भारत लगातार नाकेबंदी के आरोपों को खारिज करता रहा है। भारतीय विदेश मंत्रालय के मुताबिक ट्रक ड्राइवर सुरक्षा को देखते हुए खुद वहां जाने से डर रहे हैं, जिससे सामान की आपूर्ति में बाधा आ रही है। नेपाल मामलों के जानकारों का कहना है कि नेपाल के मौजूदा संकट के लिए आंतरिक वजहें जिम्मेदार हैं।
मुझे लगता है कि पहले तो ये अजम्पशन ही प्रॉब्लमेटिक है कि भारत ने इस तरह का कोई एम्बार्गो नेपाल पर लगाया है।
उसमें अड़चने हैं बहुत सारी जो कि ऑपरेशनल हैं, ग्राउंड पर हैं, क्योंकि सारे ये जितने भी हमारे व्यापार के ट्रक जाते हैं वो बिहार के साथ होते हुए मधेश से होकर जाते हैं। यहाँ की जनता बहुत नाराज़ है इस वक्त जो कॉन्स्टिट्यूशन बना है उसको लेकर।
जानकारों का मानना है कि संकट का समाधान नेपाल को खुद ही निकालना होगा।
नेपाल के अंदर क्या होता है उसका असर भारत पर पड़ता है और भारत की एक सोच बनती है जो एक दोस्त की तरह नेपाल को हम कम्युनिकेट कर सकते हैं। पर हाँ, अधिकार नेपाल का है कि वो अपने अंदरूनी मामलों में किस तरह से बातें सुलझाना चाहता है, जो लोग नाराज़ हैं उनको किस तरह से मनाना चाहता है और क्या संशोधन वो अपने कॉन्स्टिट्यूशन में और कब करेंगे, ये उनकी बात है।
नेपाल में बीते करीब तीन महीनों से मधेसी आंदोलन जारी है, जिसकी वजह से भारत से लगी रक्सौल बीरगंज सीमा पर यातायात बाधित है। इस सीमा से ही सत्तर फ़ीसदी कारोबार होता है। नेपाल के मधेसी लोग देश में लागू हुए नए संविधान का विरोध कर रहे हैं और इस आंदोलन के चलते वहां जरूरी सामान की किल्लत हो गई है। विपिन चौहान, Rajya Sabha TV.
और इस मसले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। एक हैं राजेंद्र दहल साहब, जो कि पूर्व नेपाल के पूर्व प्रेसिडेंट के प्रेस एडवाइज, एडवाइज़र रह चुके हैं, और दूसरे हैं हमारे साथ एक और ख़ास मेहमान आनंद स्वरूप वर्मा। आप दोनों से हम इस चर्चा को करेंगे कि आखिर नेपाल का संकट इतना बड़ा क्यों होता जा रहा है कि अब प्रधानमंत्री को इस तरह का बयान देना पड़ रहा है। सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगी मैं दहल जी। दहल साहब, ये बताइए कि ये जो नेपाल का संकट है जिसके लिए आज प्रधानमंत्री को भी हस्तक्षेप करना पड़ा और ये बयान देना पड़ा, आ, सवाल ये है कि आखिर संकट इतना बड़ा क्यों होता जा रहा है?
जी।
क्या नेपाल अपने संकट का समाधान करने में नाकाम साबित हो रहा है या फिर भारत के प्रति ओवर सेंसिटिव है?
नहीं, संकट तो नेपाल का ही है, समस्या नेपाल का ही आंतरिक समस्या है। ये तीन महीने से मधेश में तराई में आंदोलन चल रहा है।
हम्म।
जब संविधान जारी हुआ उससे दो महीने पहले से ही तराई के मधेश के पार्टी आंदोलन में थे और संविधान के कुछ प्रावधान को लेकर, तो उसके बावजूद भी संविधान जारी किया गया।
हम्म।
इसीलिए समस्या तीन महीने से चला आ रहा है। आ, अभी नेपाल की सरकार ये समस्या समाधान करने में कामयाब नहीं दिख रहा है, इसलिए वो तो समस्या तो है, मगर ये समस्या जितना है, जितना जटिल, बहुत जटिल भी हो चुका है।
हम्म।
अभी अब निकट भविष्य में तो कोई समाधान भी नहीं दिख पा रहा हूँ मैं तो यहाँ से जो दिखता हूँ प्रधानमंत्री ने बोले
दहल साहब, प्रधानमंत्री खुद, प्रधानमंत्री ओली खुद ये कह रहे हैं कि ये जो भूकंप आया था उससे भी बड़ा संकट है, तो इस संकट से निपटने का, जब भूकंप से निपटने का उन्होंने उपाय ढूंढ लिया और तमाम राष्ट्रों की मदद ली, तो इस संकट से निपटने में वो उपाय क्यों नहीं कर पा रहे हैं वो?
हाँ, वो नहीं कह कर पा, पा रहे हैं क्योंकि कुछ प्रॉब्लम उनकी कोई पॉलिटिकल प्रॉब्लम इतने इतने जटिल हो गए, कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा इतना कम कमज़ोर हुआ है, आपसी विश्वास मधेसी लोग, मधेसी पार्टी और सरकार के बीच में के जो संवाद की स्थिति होनी चाहिए, जो विश्वास की स्थिति होनी चाहिए, अभी वो बहुत न्यूनतम बिंदु में पहुंच चुका है।
हम्म।
इसीलिए तत्काल तो मैं कोई संभावना नहीं दिखता हूँ। दोनों की जो जो चरम अतिवाद की जो स्टैंड बनाए हुए हैं उनको वो त्यागना पड़ेगा। और समस्याएं तो है अभी तो भूकंप से भी ज्यादा, क्योंकि भूकंप तो बीस तीस जिले में डिस्ट्रिक्ट्स में ही सीमित था उसका असर, ये तो सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स में ही आ, ये अभी जो आपूर्ति सिस्टम है वो जो गड़बड़ा गया है सब, तो उसको तो बहुत सीरियस हो चुका है।
जी। तो फिर दहल साहब, तो फिर प्रधानमंत्री का ये कहना कि जो नाकेबंदी है उसके लिए कहीं ना कहीं भारत जिम्मेदार है, ये कितना सही है?
आ, उसमें कुछ सही तो हम भी देखते हैं, क्योंकि सभी नाकों में आंदोलनकारियां नहीं है, ना कि सभी बिंदु में तो खाली भी है। जो तराई में मधेश में बीस जिले हैं हमारे, बीस डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उसमें आठ डिस्ट्रिक्ट्स में तो बहुत बड़ा आंदोलन चल रहा है, वहाँ से कोई व्यापार नहीं हो सकता इंडिया के साथ। मगर जो बाकी डिस्ट्रिक्ट है उन उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर वहाँ से भी कोई वस्तु नहीं इंपोर्ट कर पा रहे हैं और कोई निर्यात भी नहीं पा रहा है। इसीलिए भारत के साथ भी, नया दिल्ली के साथ भी हमारा संबंध कुछ में प्रॉब्लम तो है उसमें भी।
जी, आप हमारे साथ बने रहिएगा दहल साहब, हम आपके पास फिर लौटेंगे, लेकिन अब मैं आनंद स्वरूप वर्मा का रुख करना चाहती हूँ।
अब वो ना।
वर्मा जी, आप भी लंबे अरसे से नेपाल के और भारत के संबंधों को देखते जानते रहे, हम लोग आपके ज़रिए बहुत सारे भारत और नेपाल के संबंधों को समझ समझते रहे हैं। ये जो मौजूदा संकट है, अभी हम बता रहे हैं कि तकरीबन दो से तीन महीने हो गए मधेसियों का आंदोलन लगातार चल रहा है और संकट की स्थिति लगातार गहराती जा रही है।
जी।
आप प्रधानमंत्री को इस तरह के बयान देने पड़ रहे हैं कि नाकेबंदी के लिए भारत जिम्मेदार है। क्या कहीं आपको नहीं लगता है कि इस नाकेबंदी को और मधेसियों की समस्या को सुलझाने के लिए खुद वहाँ की सरकार को भी अपनी तरफ से कोई पहल करनी चाहिए, कोई कोशिश करनी चाहिए थी?
नहीं, निश्चित तौर से चूँकि संविधान जारी होने से पहले से ये आंदोलन चल रहा है, इसलिए उनकी जिम्मेदारी और भी ज़्यादा हो जाती है, इसमें कोई संदेह नहीं है।
हम्म।
लेकिन लगातार हम ये भी देखते रहे हैं कि उन लोगों ने उनके साथ, मधेशियों के साथ वार्ता भी लगातार जारी रखी।
हम्म हम्म
लेकिन कुछ मुद्दे हैं, कुछ आ, मसले ऐसे हैं जो संबोधित नहीं हुए हैं संविधान में, यह भी सही है।
हम्म।
यानी मधेशियों की जो डिमांड्स हैं वो कुछ डिमांड्स तो जेन्युइन हैं, कुछ तो ऐसी हैं जो बहुत सामान्य किस्म की हैं, जैसे भाषा का सवाल है, और भी छोटी मोटी चीज़ें हैं, तो वो तो हल हो सकती हैं बातचीत के ज़रिए।
हम्म।
लेकिन समस्या को जटिल बनाया गया है।
लेकिन मधेसियों के प्रति मधेसियों के प्रति ये बेरुखी क्यों रही है वहाँ के संविधान निर्माताओं की?
देखिए, इसका एक इतिहास है। मधेशियों के प्रति जो बेरुखी है वो एक माइंडसेट है।
हम्म। हम्म।
हजारों साल से राजा शाह से लेकर राणा वंश तक इन सब ने पहाड़ बनाम तराई एक कॉन्ट्रडिक्शन पैदा किया और इसी कॉन्ट्रडिक्शन के बल पर वो शासन करते रहे।
हम्म।
वो तो 10 साल जो जनयुद्ध हुआ, जब माओवादियों ने उसके बाद सत्ता संभाली, तब वो लगातार इस कॉन्ट्रडिक्शन को कम करते गए और पहली बार जनजातियों को, मधेशियों को, दलितों को, महिलाओं को उनके अंदर एस्पिरेशंस पैदा किए।
हम्म।
इनकी वजह से सत्ता में उनकी हिस्सेदारी भी हुई। और अभी जो संविधान बना है उसमें तैंतीस प्रतिशत महिलाओं को जो आरक्षण है या दलितों के लिए बहुत सारी बातें कही गई हैं, वो इसी का परिणाम है।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि जो अंतरिम संविधान था वो इस संविधान के मुकाबले ज़्यादा प्रगतिशील था, यह भी सच है।
हम्म हम्म हम्म।
उसमें मधेशियों को जितनी चीज़ें दी गई थी वो उसमें से कुछ चीज़ें ले ली गई हैं अभी वाले संविधान में।
हम्म, तो ऐसा क्यों हुआ, किस तरह का दबाव था?
ऐसा इसलिए हुआ कि देखिए, पहला जब अंतरिम संविधान बना था तब आप ध्यान रखिए कि संविधान सभा पहली संविधान सभा में बना था और उसमें माओवादी सबसे बड़ी पार्टी थे।
हम्म। हम्म।
और अभी जो संविधान बना है उसमें माओवादी तीसरे नंबर की पार्टी है संसद के अंदर, और संसद के बाहर कई फूट हो चुके, वो कमज़ोर हो गए हैं।
जी। हम्म।
इसलिए उनका जो एजेंडा था, जो एजेंडा हाशिए पर पड़े लोगों का एजेंडा था, उसको उस तरह से इसमें नहीं रखा जा सका, क्योंकि यह सही है।
हम्म। तवज्जो नहीं दी गई है। तो तो क्या ये जो भारत अपनी तरफ से कह रहा है, जि, जिसकी जिसके बारे में आज प्रधानमंत्री ओली ने बयान दिया कि नाकेबंदी के लिए भारत जिम्मेदार है और भारत कह रहा है आप अपनी आंतरिक स्थिति से ठीक से निपट नहीं पा रहे हैं, तो क्या आप नहीं मानेंगे कि कहीं ना कहीं अपनी आंतरिक जो संकट है उससे निपटने में नाकाम होने के बाद प्रधानमंत्री जो है पड़ोसी राष्ट्र पर इस तरह के आरोप लगा रहे हैं?
जी जी, ये सही है कि आंतरिक स्थिति से निपटना उनका उनका काम है और निपटने में वो काफ़ी हद तक विफल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस स्थिति का फ़ायदा भारत ने उठाया। भारत की सत्ता ने अपनी नाराज़गी की वजह से नेपाल की बाँह मरोड़ने का काम किया है। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ और मैं बहुत दावे के साथ इसलिए कह रहा हूँ कि देखिए, 20 तारीख को, 20 सितंबर को संविधान लागू हुआ है। 21 सितंबर को भारत सरकार के विदेश मंत्रालय की जो विज्ञप्ति जारी हुई है उसमें आप देखिए, उसमें कहीं इस बात की घोषणा नहीं है कि वहाँ नाकों पर धरना दिया जा रहा है मधेशियों के जरिए।
हम्म। हम्म।
उस 21 तारीख की रात में ही ट्रकों को रोक दिया गया।
और यह बहाना आप उसमें देखिए, उस प्रेस रिलीज में
तो ट्रक को रोकने का काम भारत सरकार की तरफ से तो नहीं हुआ ना?
नहीं, भारत सरकार ने कहा कि आप अपने मालिकों का नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दिखाइए कि सीमा के अंदर अगर तोड़फोड़ हुई तो इसकी जिम्मेदार नेपाल सरकार नहीं होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये नहीं कहा कि बॉर्डर पर तोड़फोड़ हुई, क्योंकि बॉर्डर पर कोई अवरोध था ही नहीं।
हम्म। हम्म।
ये 21 सितंबर की रात की बात है, है?
हम्म।
इसके बाद तमाम ट्वीट होना शुरू हुआ और तमाम खबरें आई कि इंडिया ने नाकेबंदी कर दी है।
हम्म। हम्म।
वो नाकेबंदी हटा ली गई।
हम्म।
उसके बाद 23 तारीख से धरना शुरू हुआ है।
नहीं, लेकिन जैसा कि अभी दहल साहब बता रहे थे कि मधेश इलाका जो है 20 जिलों का है, जिसमें से 8 जिलों में ज़्यादा बड़ी समस्या है जहाँ पर आंदोलन चल रहा है।
हम्म। जी।
बाकी जो ज़िले हैं, 12 के करीब जो ज़िले हैं वो तो खाली हैं, वहाँ से तो आवाजाही हो सकती है, लेकिन वहाँ पे भी नहीं हो पा रही है।
हम्म। हम्म। तो इसी तो यही तो इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि भारत सरकार जिम्मेदार है।
जी आ,
केवल बीरगंज रक्सौल वाला जो वो है नाका जो है जहाँ आठ जिले हैं वो डिस्टर्ब्ड है, बाकी नाकों से क्यों नहीं आप भेज रहे हैं?
हम्म। हम्म। जी, मैं एक सवाल आपसे ज़रूर दहल साहब लेना चाहूँगी। जो समस्या इस समय उत्पन्न हुई है उससे जो नेपाल की जनता है उसकी स्थिति क्या वाकई परेशानी वाली है? उसको कि, किस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है?
नहीं, अभी ये ये जो सप्लाई सिस्टम तो इतना गड़बड़ा गया है कि अब मेडिसिन भी खत्म हो चुके, फ्यूल तो है ही नहीं। ये सब कुछ तो भूकंप से भी ज्यादा बदतर स्थिति तो हुआ ही है।
हम्म। हम्म।
उससे भी ज्यादा क्या कि हम बात कर रहे थे, नेपाल में डिस्कशन चल रहा था कि जो वर्मा साहब ने वो बोले कि वो अंतरिम संविधान से मैं जो कुछ अधिकार मधेशियों को दिया गया था वो क्यों वापस लिया गया इस संविधान।
जी।
यही बात तो हम लोग भी नेपाली प्रेस में भी, नेपाली पॉलिटिकल सर्कल में भी, नेपाली बुद्धिजीवी भी यही बात में बहस कर रहे थे, छलफल कर रहे थे, ये सब चल रहा था डिस्कोर्स।
हम्म।
मगर इसी में वो जो भारत सरकार की नाराजगी आई और उसके बाद ये सप्लाई सिस्टम
इसके बाद इसके बाद नेपाल सरकार का रुख बदल गया और नेपाल सरकार को एक अच्छा बहाना मिल गया कि अपनी कमजोरियों को छुपाने का, वो दूसरे के ऊपर आरोप लगा रहे हैं।
नहीं, और उसके बाद।
लेकिन फा, फाइनली मैं ये जानना चाहती हूँ कि तीन महीने से मधेसियों का आंदोलन चल रहा है और 20 तारीख को संविधान बनने के बाद से लगातार इस तरह की स्थिति आप बता रहे हैं, 21 तारीख से नाकेबंदी जारी है।
जी। जी।
अब इसका समाधान कैसे निकलेगा? क्या उपाय है? क्या प्रधानमंत्री ने जो जिस तरह का बयान दिया वो उनके हित में है या इससे और संकट बढ़ेगा?
भारत सरकार केवल एक बयान जारी कर दे और मधेशियों से अपील कर दे कि आप लोग वार्ता की टेबल पर जाइए और बातचीत के जरिए इस समस्या को सुलझाइए।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैं कह रहा हूँ कि भारत सरकार यह बयान नहीं जारी करेगी, क्योंकि भारत सरकार की नाराज़गी अन्य कारणों से है। संविधान जैसा वो चाहते थे
लेकिन मधेसी तो उनके हैं, वो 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 अपने लोगों से बातचीत करें ये ज़्यादा बेहतर नहीं होता?
बिल्कुल बेहतर होता, लेकिन मैं पूरी पृष्ठभूमि देख करके कह रहा हूँ कि पूरी नेपाल की पृष्ठभूमि में मधेसी नेतृत्व काफ़ी कुछ भारत सरकार की सलाह पर चलता रहा है।
जी, उसके प्रभाव में है।
जी
जी, तो उम्मीद है कि आने वाले दिनों में कोई ना कोई हल निकालने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि कोई भी समस्या अंतहीन तो हो नहीं सकती है।
बिल्कुल हल निकालना जरूरी है, नहीं तो जो दोनों के बीच, मधेसी और पहाड़ी के बीच, पहाड़ के लोगों के बीच जो अंतर्विरोध पैदा हो रहा है और समग्र रूप से नेपाल और भारत के बीच जो अंतर्विरोध पैदा हो रहा है, यह उस बिंदु तक ना पहुंच जाए कि वापस ना आ सके।
जी।
इससे पहले भारत सरकार को हस्तक्षेप नहीं, जिस तरह सलाह देती रही है, केवल सलाह दे।
हम्म। जी।
जब आप ये कह सकते हैं कि संविधान में इन इन चीज़ों को लागू करो तो वो हस्तक्षेप नहीं होता।
हम्म।
लेकिन अगर आप ये कहेंगे मधेशियों से कि आप
हमें उम्मीद है उम्मीद है कि दोनों सरकारों की तरफ से रास्ता निकालने की कोई कोशिश की जाएगी।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका वर्मा जी और दयाल साहब आपका भी हमारी चर्चा में शामिल होने के लिए। तो ये थी आज की पहली खबर। एक ब्रेक के लिए रुकेंगे, ब्रेक के बाद लौटते हैं कुछ और खबरों के साथ।
देश में बढ़ता मीडिया बाजार, हजारों करोड़ में फैला कारोबार, फिर क्या है मीडिया की चुनौती और क्या है बेहतरी के आसार? देखिए विशेष राष्ट्रीय प्रेस दिवस आज शाम साढ़े सात बजे।
टर्की में चल रहे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में आतंकवाद, जलवायु परिवर्तन और पेट्रोलियम सब्सिडी का मुद्दा छाया रहा। भारत ने ईंधन, तेल और घरेलू गैस की खपत घटाने के लिए सब्सिडी कम करने से इनकार कर दिया है। सम्मेलन के आखिरी दिन भारत ने सदस्य देशों से बैंकों की सूचनाएं साझा करने में अति गोपनीयता बरतने का भी विरोध किया।
जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के आखिरी दिन सोमवार को सदस्य देशों के बीच व्यापार, वित्त और जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर गहरी रस्साकशी रही। अमेरिका ने घरेलू गैस और पेट्रोलियम की खपत कम करने के लिए उस पर दी जाने वाली सब्सिडी को 2025 तक खत्म करने का प्रस्ताव किया। भारत ने अपनी विकास जरूरतों के लिए इसे जरूरी बताया और सब्सिडी में कमी का विरोध किया।
G20 adopt Uh, a date certain for the elimination of all uh, fossil fuel subsidies. They wanted uh, the adop- adoption uh, of 20, 2025 as the date by which all.
Bharat ने निजी खातों में बाहर के देशों से आने वाले धन पर लगने वाले टैक्स पर कमी की मांग की। इसे तीन फ़ीसदी से ज़्यादा नहीं रखने पर ज़ोर दिया। अभी ये सात दशमलव पाँच प्रतिशत है। पिछले साल करीब सत्तर अरब डॉलर की राशि भारत भेजी गई थी।
Uh, so India has been pushing that this, these transactions costs be reduced. Uh, it used to be about 10%, has come down to now about 7.5% on average. Now that, you know, there's a lot of variation around, around that average of 7.5%.
सम्मेलन में साइबर सुरक्षा के मामले में सभी देशों के बीच आम सहमति दिखी। भारत ने विकासशील देशों में विकास के दौरान स्वच्छ ऊर्जा हासिल करने के लिए 2020 तक हर साल 100 अरब डॉलर की वित्तीय और प्रौद्योगिकी मदद के वादे को तुरंत पूरा करने और आगे भी जारी रखने पर ज़ोर दिया। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
पेरिस हमले के मास्टरमाइंड की पहचान हो गई है। इस हमले में बेल्जियम के अब्दुल हामिद अब्बाउद का हाथ बताया जा रहा है। पुलिस ने इस सिलसिले में तेईस और लोगों को भी गिरफ्तार किया है। वहीं फ्रांस के प्रधानमंत्री ने देश पर फिर से आतंकी हमले की आशंका जताई है।
IS आतंकियों की तलाश के लिए फ्रांसीसी पुलिस ने सोमवार को करीब एक सौ अड़सठ जगहों पर छापेमारी की। इस दौरान गिरफ्तारियाँ भी की गईं। फ्रांस की पुलिस ने बेल्जियम के एक संदिग्ध आतंकी सलाह अब्देसलाम की तस्वीर जारी की है।
Et que le terrorisme peut frapper, a frappé.
फ्रांस के प्रधानमंत्री ने कहा है कि पेरिस कत्लेआम के बाद फ्रांस और यूरोपीय देशों में नए हमलों को अंजाम दिए जाने की साजिश रची जा रही है।
Le terrorisme peut frapper, a frappé, même si nous avons évité de nombreux attentats, peut frapper et peut frapper de nouveau ces jours-ci, dans les jours qui viennent, dans les semaines qui viennent.
Ces jours-ci?
Je ne dis pas cela pour
इधर पेरिस में आतंकी हमले के बाद फ्रांस ने सीरिया में आईएस के खिलाफ ऑपरेशन तेज कर दिया है। फ्रांसीसी लड़ाकू विमानों ने सीरिया के रक्का में आईएस ठिकानों पर बमबारी तेज कर दी है। ताज़ा अभियान में 10 लड़ाकू विमानों ने करीब 20 ठिकानों पर बमबारी की है। हमले में आईएस का एक कमांड सेंटर, एक गोला बारूद डिपो और लड़ाकों के शिविर को निशाना बनाया गया है। इस बीच फ्रांस के राष्ट्रपति फ्रांसो ओलांद देश में आपातकाल की समय सीमा को 12 दिनों से बढ़ाकर तीन महीने करने के पक्ष में हैं ताकि आतंकी घटना से निपटा जा सके। शुक्रवार को पेरिस में रेस्टोरेंट, कॉन्सर्ट हॉल और स्टेडियम के पास हुए हमलों में एक सौ उनतीस लोग मारे गए, जिनकी याद में फ्रांस में तीन दिन के लिए राष्ट्रीय शोक की घोषणा की गई है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
असहिष्णुता पर छिड़ी बहस के बीच राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का मानना है कि असहमति की अभिव्यक्ति बहस के जरिए होनी चाहिए। राष्ट्रीय प्रेस दिवस के मौके पर राष्ट्रपति ने कहा कि भावनाओं में बहकर चर्चा करने से तर्क नष्ट हो जाता है।
राष्ट्रपति ने किसी भी मसले पर बहस में संतुलन बरते जाने की हिमायत की है। दिल्ली के विज्ञान भवन में हुए समारोह में राष्ट्रपति ने पत्रकारिता के क्षेत्र में बेहतरीन काम करने के लिए छह पत्रकारों को सम्मानित किया। इस मौके पर पुरस्कार की महत्ता का जिक्र करते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि पुरस्कार किसी भी पेशे में कड़ी मेहनत और टैलेंट और मेरिट के एवज में मिलते हैं। पुरस्कार पाने वालों को इसका सम्मान करना चाहिए।
Such awards should be cherished and valued by those who receive them. Sensitive minds sometimes get disturbed by some incidents in society, but expression of concern over such events should be balanced. Emotions should not overrun reason.
मौसम की मार झेल रहे तमिलनाडु के लोगों की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। राज्य में तीन दिनों तक भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। तमिलनाडु में हफ्ते भर से जारी बारिश में अब तक पंचानबे से ज़्यादा लोग जान गंवा चुके हैं। तमिलनाडु की मुख्यमंत्री जयललिता ने राहत कार्यों के लिए 500 करोड़ रुपए तुरंत जारी करने का ऐलान किया है। मशहूर अभिनेता के सईद जाफरी अब नहीं रहे। छियासी साल के जाफरी ने शनिवार को लंदन में आखिरी सांस ली। जाफरी के निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत बॉलीवुड की तमाम हस्तियों ने शोक जताया है।
पचास साल से भी ज्यादा लंबे करियर में सईद जाफरी ने कई यादगार अभिनय किए जो दर्शकों के जहन में हमेशा जीवंत रहेंगे। थिएटर से अभिनय की दुनिया में कदम रखने वाले जाफरी ने शतरंज के खिलाड़ी, मासूम, गांधी, चश्मे बद्दूर, राम तेरी गंगा मैली, हिना जैसी फिल्मों में काम किया। 1977 में आई सत्यजीत रे की फिल्म शतरंज के खिलाड़ी ने उनकी अभिनय कला को नई पहचान दिलाई। इसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सह अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला।
मिर्जा साहब, ये लोग अफवाहें क्यों फैलाते हैं? आइंदा किसी ने अंग्रेजी फौज का नाम भी लिया तो कसम जनाब अमीर की जबान खींच लेंगे।
जाफरी ने बॉलीवुड के अलावा थिएटर, टीवी शोज और हॉलीवुड में भी अपने अभिनय का लोहा मनवाया। उन्होंने रिचर्ड एडनबरा की बहुचर्चित film Gandhi, the man who would be king, a passage to India, the far pavilions जैसी अंग्रेजी फिल्मों में भी काम किया।
कब तक मैं झूठ बोलता रहूँगा इससे पांडे साहब? सच तो ये है कि इसे आप रिहा मत कीजिए, यही जेल में रखें इसे आप।
सईद जाफरी का जन्म 8 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को पंजाब में हुआ था। उन्होंने लंदन की राडा अकादमी में अभिनय के गुण सीखे। सईद पहले भारतीय थे जिन्हें Order of the British Empire से नवाजा गया था।
सईद जाफरी को हमारी भी श्रद्धांजलि। इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।